दूसरा उनका मोदी योगी यूपी में तीन पाकिस्तान बना देंगे। ये भी बात ये गलत है कि मोदी योगी यूपी में तीन पाकिस्तान बना देंगे। अगर हैं तो नाम बताएं उन पाकिस्तानों के कौन कौन जिले होंगे। फिर शंकराचार्य जी को इतनी नॉलेज अगर है तो उसके प्रूफ दें। हकीकत में इनकी वैल्यू वहाँ पे सेकेंड नंबर की थी, शंकराचार्य की नहीं थी। और आपको बताना है, यदि मोदी योगी ना होते तो मैं आपको बताना है किसी 2014 या 2019 में ना होते तो आप ये निश्चित समझ लीजिए ना राम मंदिर बन सकता था, ना ही ये निर्माण हो सकता था और ना ही मर्यादा पुरुषोत्तम राम टाट से इस पे आ पाते।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम का प्राण प्रतिष्ठा होना है, लेकिन उससे पहले लगातार जो सियासत का दौर है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। अभी हाल ही में जहां एक-एक नेता इसके खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर देखने को मिला कि जगन्नाथ मठ पुरी के जो शंकराचार्य हैं उन्होंने बड़ा बयान दिया है और ये कहा है कि योगी मोदी जो हैं वो uttar pradesh में तीन पाकिस्तान बनाने की नींव डाल रहे हैं। जहां पर जैसे जैसे जो प्राण प्रतिष्ठा की घड़ी है वो करीब आती जा रही है, तो ऐसी बयानबाजी का जो सिलसिला है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में इस पूरे मामले को लेकर के विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। देखने को मिला कि कैसे जगन्नाथ मठ के जो शंकराचार्य हैं उन्होंने ये बयान दिया है और उनका कहना यह है कि uttar pradesh में योगी मोदी तीन पाकिस्तान बनाने की नींव डाल रहे हैं। क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, स्वामी निश्चलानंद जी जो हैं वो एक्चुअली में वहाँ के शंकराचार्य नहीं थे, विवादास्पद थे और अशोक सिंघल जी की ये मतलब उनके लिए बनाने की बहुत इच्छा थी, उसमें मोदी जी का भी योगदान रहा और इनको बनाया गया। इनके बनाने पे काफ़ी डिस्प्यूट हुए, काफ़ी ज़बरदस्त। दूसरी बात, ये पुरी के हैं, पुरी में वहाँ विवाद चल रहा, मुकदमा चल रहा और दो शंकराचार्य हैं। हकीकत में इनकी वैल्यू वहाँ पे सेकेंड नंबर की थी, शंकराचार्य की नहीं थी। और आपको बताना है, यदि मोदी योगी ना होते तो मैं आपको बताना है किसी 2014 या 2019 में ना होते तो आप ये निश्चित समझ लीजिए ना राम मंदिर बन सकता था, ना ही ये निर्माण हो सकता था और ना ही मर्यादा पुरुषोत्तम राम टाट से इस पे आ पाते। दूसरी, शंकराचार्य भी, ये भी शंकराचार्य बिल्कुल भी कतई भी शंकराचार्य ना होते। दूसरा, एक देश का दुर्भाग्य यह है कि शंकराचार्य बहुत मान सम्मान का पद है, मगर देश में कुछ शंकराचार्यों ने का रोल जो रहा वो उतना पॉजिटिव नहीं रहा। जैसे स्वरूपानंद सरस्वती, स्वरूपानंद सरस्वती जी ने राम मंदिर पे बहुत रोड़े अटकाए, बट स्वरूपानंद सरस्वती का सम्मान इतना था कि एक बार किसी ने एक ने नारा लगा दिया, हर हर मोदी घर घर मोदी। शंकराचार्य जी ने स्वरूपानंद ने विरोध किया। जो ही मोदी को मालूम हुआ, मोदी ने तुरंत ही आदेश किया, कहीं पर यह नारा नहीं लगेगा, घर घर मोदी। और उसका बयान रहा कि मतलब एक प्रधानमंत्री भी आप सुन ले, स्वरूपानंद सरस्वती का अगर सबसे ज़्यादा सम्मान दिया तो मोदी ने जी दिया। अब वो बोल देते थे अधिकतर राम मंदिर के खिलाफ, इनका भी यही रहा। दूसरी आपको बताना बड़ा अफसोस की बात है, अधिकतर मंदिरों वगैरह में जो फाइनेंस अब करने लगे हैं वो I N D I गठबंधन, दूसरे लोग, दूसरी कंट्री के लोग और दूसरे मजहब के लोग योजनाबद्ध तरीके से आसपास उन्हीं की आबादी हो गई और वो उनको दबाव में ले लेते।
अच्छा पत्रकार जी, हम यहाँ पर ये जानना चाहेंगे, जो पुरी के शंकराचार्य हैं निश्चलानंद जी, उन्होंने आखिर ऐसा बयान क्या दिया है? क्योंकि उन्होंने सीधे तौर पर ये भी कह दिया है कि वो अयोध्या नहीं जाएंगे क्योंकि ये पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है वो राजनीतिक प्रोग्राम है।
देखिए, उन्होंने ये बयान ये दिया है कि अयोध्या में जो आयोजन हो रहा है वो चुनाव के चलते हुए हो रहा है, वो चुनाव के चलते हुए हो रहा। देखिए, ये बिल्कुल गलत बोल रहे हैं। अभी वो चार साल लगेगा बनने पे, और जो ये चुनाव के नहीं, चूँकि पहले से तय था कि ये इस साल की शुरुआत में हो जाना, दिसंबर के आखिरी या जनवरी के तक हो जाना है निश्चित तौर पे। उसकी एक वजह है, जितने भी राम मंदिर के आंदोलन हुए हैं सब नवंबर से लेकर के जनवरी के बीच में हुए हैं। मोस्टली दिसंबर, छः दिसंबर के आसपास, जनवरी के आसपास, और ख़ास तौर से बाईस जनवरी, अट्ठाईस जनवरी के बीच में जितने भी मूवमेंट हुए। आप अगर देखेंगे गुरु गोविंद सिंह जी के समय जो वहाँ की उनकी आर्मी आई थी वो भी जनवरी माह में आई थी, वो भी आप समझ, जितने भी राजाओं ने किया, गुजरात के एक राजा आए थे, उन्होंने भी जनवरी माह में वहाँ युद्ध लड़ा था, बंगाल से भी आए थे, वो भी जनवरी माह में। तो इसलिए जनवरी का ये जो है, जनवरी में बनने का पहले से था। तो उनकी ये बात जो है अयोध्या में आयोजन हो रहा है, चुनाव चलते हो रहा, ये बिल्कुल गलत नहीं। दूसरा उनका मोदी योगी यूपी में तीन पाकिस्तान बना देंगे, ये भी बात ये गलत है कि मोदी योगी यूपी में तीन पाकिस्तान बना देंगे। अगर हैं तो नाम बताएं उन पाकिस्तानों के कौन-कौन जिले होंगे। फिर शंकराचार्य जी को इतनी नॉलेज अगर है तो उसके प्रूफ दें, उस पर तुरंत ही मोदी जी योगी जी कार्रवाई करेंगे। और अगर मोदी जी योगी जी ऐसा करना है तो ऐसी बात नहीं है तो उनसे भी हिंदुस्तान की जनता पूछे। मैं कोई नहीं कह रहा, सिर्फ शंकराचार्य जी कहना है, उसकी बजाय उनकी एक एज हो गई है और वो चाहते तो उनको बुलाया जाए। देखिए ऐसा है, ये डंडी स्वामी है, डंडी स्वामी सुबह तीन बजे जग जाते हैं, बड़ी कठिन साधना करते हैं और मोस्टली लोग कपड़े बहुत एक ही वो पहने रहते हैं और दंड धारण कर रहते हैं। इतनी ज़बरदस्त ठंड है, वहाँ पत्थरों का बना हुआ मंदिर, वहाँ पे जाएंगे, अगर मान लीजिए कुछ भी आपसे खांसी आ गई तो पूरा प्रोग्राम डिस्टर्ब होगा। दूसरी बात, इनका वजन इतना ज़्यादा है कि कहीं कहीं अब जैसे कोई राष्ट्रपति हो तो विधायक थोड़ी बन जाएगा या किसी राज्य के उसमें मंत्री थोड़ी बना दिया जाएगा।
तो इनका वजन इतना है कि अगर इनको बुलाया जाएगा तो इनको स्पेशल वो दिया जाएगा, फिर और शंकराचार्य बुरा मान जाएंगे। आपको बताना है, इसमें कोई शक नहीं है शंकराचार्य जी, और इसके अलावा चार शंकराचार्य मेन के अलावा लगभग चार सौ और शंकराचार्य हैं जो सेकंड नंबर के, वो, वो ये कहेंगे मुझको बुलाइए, मुझको बुलाइए, तो एक बहुत बड़ी समस्या आ जाए। दूसरी बात आपको बताना है, संत मान और सम्मान पे नहीं जाता है, संत मान और सम्मान पे नहीं जाता। मैं आपको एक बात और बता दे रहा हूँ, जो ये कह रहे हैं तीन पाकिस्तान, नोट कर लीजिए, पाकिस्तान में तीन भारत बनेंगे अगर योगी और मोदी रहेंगे, तीन भारत बनेंगे। ये नहीं होगा कि तस्करी में चाइना को दे दिया, तस्करी में चाइना, हमारा जवान लड़ा, मानेक शाह लड़े, जगजीत सिंह अरोड़ा ने इतनी बड़ी कुर्बानी की, इतना बड़ा वहां पे युद्ध लड़ा, जैकब ने युद्ध लड़ा और इंदिरा गांधी ने जगह दे दी। ये चीज नहीं होगी। अगर ये लोग रहेंगे तो तीन हिंदुस्तान पाकिस्तान में बनेंगे। नोट कर लीजिए, वो दिन दूर नहीं, अगर कोरोना ना आए होते तो प्योकी, प्योके और लाहौर भारत में होता, मगर बहुत जल्द होंगे, बहुत जल्द होंगे। तो शंकराचार्य जी ये बुजुर्ग हो गए, इनकी एक एज हो गई है, मगर इनकी बातों पे मत जाएं, चूँकि एक एज हो गई, और इनको मान सम्मान को फिर डंडी स्वामी है, कितनी बड़ी, आपको मैं एक बात बताए दे रहा हूँ, नोट कर लीजिए, पूरे दुनिया में ग्यारह सौ से ज़्यादा शंकराचार्य आज तक डंडी स्वामी नहीं हो पाए, ग्यारह सौ से ज़्यादा। ये ऊपर का मतलब एक विधान है और डंडी स्वामियों का सम्मान है, मगर आपको कभी ग्यारह सौ से ज़्यादा नहीं हो पाए। जब ग्यारह सौ से ज़्यादा होते हैं तो आप समझे कम हो जाते हैं अपने आप ऑटोमेटिकली। तो ये एक मतलब पूरे दुनिया के, ये बात मैंने नहीं, ये कामिल बुल्के ने, जो बहुत बड़े विद्वान थे, उन्होंने बात कही थी, उन्होंने रिसर्च किया था तमाम अंग्रेज़ों, क्लाइव लॉयड ने भी आके डंडी स्वामियों के बारे में पता लगाया।
अच्छा पत्रकार जी, आपने ध्यान दिया होगा तो इन्होंने अपने बयान में इस बात का जिक्र किया है और बताया है कि uttar pradesh में कैसे तीन पाकिस्तान बनेंगे। उनका कहना यह है कि जिस तरीके से अयोध्या के धन्नीपुर में पाँच एकड़ ज़मीन दी जा रही है, तो पहला पाकिस्तान यहाँ पे और जो बाकी दो पाकिस्तान है वो काशी और मथुरा केस में भी ऐसे होंगे, तो इस मामले पे क्या कहेंगे?
देखिए, इसमें शंकराचार्य जी की अपनी एज हो गई, अयोध्या के लिए चले कह रहे हैं। अब ये काशी वहाँ पे, वहाँ तो अभी कोई बात ही नहीं कि वहाँ पे मुस्लिम के लिए एक अलग जगह दी जा रही है, ऐसा कोई बात ही नहीं। ये बहुत आगे सोच गए। इनको सिर्फ इस बात का दुख है कि शंकराचार्य जी को वहाँ बुलाया नहीं गया, परंतु इनको भूलना चाहिए आज शंकराचार्य जो बनाया है वास्तव में विश्व हिंदू परिषद वालों ने बनाया और मोदी का बहुत बड़ा योगदान। अशोक सिंघल जी ने स्पेशली कहा था कि और लास्ट तक साथ में रहे, जबकि उनके साथ सब लोग थे। परंतु आपको बतला रहे हैं कि जो ये कह रहे हैं कि ये बिल्कुल गलत, अभी काशी वहाँ पे कुछ है नहीं, तीन पाकिस्तान, इन्होंने अभी तक बात नहीं की, बुलाए नहीं गए इस कारण। अच्छा, आप समझ लें एक एज की वजह से, और शंकराचार्य जी हैं, आ, जैसे स्वरूपानंद सरस्वती थे तो उन्होंने एक काम बहुत अच्छा किया, अपने जिसको शिष्य को बना गए वो बहुत विद्वान है, शंकराचार्य जी स्वरूपानंद सरस्वती पे उंगली नहीं उठी, अपने उस शिष्य को बना गए जो वास्तव में विद्वान था। इनके साथ ये पोजीशन थी, नहीं कहना चाहिए पुरी में इनको शंकराचार्य नहीं बनाया जा रहा था, इनके गुरुजी ने नहीं बनाया था। माफ़ कीजिएगा, वो काफ़ी उनका भजन है, मुझे बात नहीं के। दूसरी बात, इनको शंकराचार्य नहीं बनाया, विश्व हिंदू परिषद वालों ने, अशोक सिंघल जी ने कहा था हमारी आखिरी इच्छा है, तब इतने बड़े वकील और सब लोग गए थे इनके उस पर। तो ये निश्चलानंद जी का एक एज हो गई है, तो इस पे ध्यान न दिया जाए, इनको बुलाया नहीं गया, मगर दंडी स्वामी का इन्हें सम्मान करना चाहिए, ये दंड धारण किए हैं और निश्चलानंद जी उस बात का इनको। दूसरी आपको बताना है कि रहा मंदिर का निर्माण, मैं आपको बता रहा हूँ जितना बलिदान हुआ है राम मंदिर पे, उसमें आप सब लोग गए वहाँ पे, परंतु कोई भी कुछ नहीं कर पाया। कुछ भी हो, मोदी के बल पर राम मंदिर का ये हुआ निर्माण हुआ, मोदी के बल पर भाजपा सरकार आई, ये भी कटु सच है, मोदी के बल पे ये हैं, मोदी के उसमें। तो ऐसा व्यक्ति जिसने इतना भव्य मंदिर बनाया, इतने एकड़ में निर्माण, अभी चार पाँच साल चलेगा, बीसियों साल चलेगा, बीसियों साल, कई लाख लोगों को नौकरियां मिल रही हैं, कई लाख लोगों को, इतना बड़ा पर्यटन क्षेत्र बन जाएगा दुनिया का। तो इस ये स्वामी जी को नहीं लगा, एक जरा सी बात में उनको बुलाया नहीं गया। मान सम्मान नहीं सोचना चाहिए और लोगों को सोचना चाहिए कि कैसे उन्होंने मंदिर, आप जानते हैं यही गोपाष्टमी में गोलियां चली थी, कितना संत मरा था, यही स्वर्ण मंदिर पे गोलियां चली थी, कितने लोग मारे गए थे, अयोध्या में कितनी बार गोलियां चली, कितने बार, कितनी बार गोलियां चली, आप समझ लीजिए, और तमाम जगह चली, तुर्कमान गेट पे गोलियां चली, सब जगह, मगर मोदी ने कहीं गोली नहीं चलाई। फूल दे करके मंदिर का निर्माण हो रहा है, सारे लोग जा रहे हैं। और जो बाबरी मस्जिद के वो भी थे, उन्होंने फूल फेंके हैं मोदी पे, फूल फेंके हैं, मतलब एक विरोधी फूल फेंक रहा है और एक ऐसे व्यक्ति शंकराचार्य जी। तो आप सुनिए कितने दुख की बात है, टाट में ही आंदोलन होता अगर मोदी वो ना होते, यही थे तो ये पदयात्रा कर देते जिस समय भगवान राम टाट में थे। नहीं, आज भी अगर शंकराचार्य निश्चलानंद जी चाह लें तो उड़ीसा के सभी मंदिर में, छोटे मंदिरों में, हिंदुस्तान के सभी में एक बार ये पदयात्रा निकाल दें। छोटा सा अस्पताल और छोटा सा स्कूल जिसमें संस्कृत अनिवार्य हो, ये अगर चले जाएं तो अपने आप बनता चला जाए। मगर ये ये नहीं करेंगे। टाट में जब भगवान थे उसके लिए नहीं उन्होंने सोचा, राम के लिए। आज ये सो, सोच लिया, ये ये नहीं बोल रहे हैं इंडी गठबंधन के कुछ लोग, इंडी का जैसे जिस तरह से स्वरूपानंद सरस्वती के एक इशारे पे दिग्विजय सिंह चीफ मिनिस्टर बना दिए जाते हैं तीन दिन तक, एक परिवार के खास बने रहते, क्यों? स्वरूपानंद सरस्वती का आशीर्वाद। वो तय करते थे कौन राज्यपाल बनेगा कौन, ये तय कराना चाह रहे हैं। मगर ये कंप्लीट शंकराचार्य नहीं है। ये बड़े दुख के साथ कहना है, ये दम्भ और घमंड कभी भी संतों पे नहीं होना, संतों को मान और सम्मान पे नहीं जाना चाहिए। बहुत बड़ा पो, पोस्ट है और बहुत बड़ा पोस्ट है, बहुत बड़ा सम्मान है, इसको हमेशा कायम रखना चाहिए। अब आप स्वयं सोच लीजिए, अगर इनसे प्राण प्रतिष्ठा कराई जाए, इतने बुजुर्ग हैं, खड़े नहीं हो पाते हैं, प्राण प्रतिष्ठा के लिए जाना, वहाँ पे वो करना, उसके बाद काजल लगाना होता है, शीशे का होता है, तो आप सुन ले सब शंकराचार्य जी, और कहीं पर भी आपको बताना है, जो बड़े बड़े मंदिर होते हैं उसमें आचार्यों से पूजन कराते हैं, शंकराचार्य पूजन नहीं करते हैं आचार्यों से। इनका इतना बड़ा वजन है, वहाँ पे बुलाने पे सभी शंकराचार्यों को बुलाना पड़ेगा और तमाम संतों को बुलाना पड़ेगा। इनका सम्मान ऊपर था है। और आप देख लीजिए कि कभी भी मोदी जी ने इनसे के लिए कभी वैसी बात नहीं, मोदी जी ने कितना इनके लिए वो किया और इनका सम्मान इसके बाद कायम होगा। इसी बात को ये बाद में कह देते तो कितना अच्छा होता। ये सिर्फ अपने को हाईलाइट होना और एक उसमें आना, और ये I N D I गठबंधन का योजनाबद्ध तरीके से प्लानिंग है। और जो ये न्यूज़ भी है ये उनके द्वारा प्लांट कराई हुई न्यूज़ है। जैसे आजकल Rahul gandhi भी कहीं-कहीं पत्रकार बन जाते हैं, कहीं पर ये फोटोग्राफर बन जाते हैं, मतलब एक बेइज्जती कराना हो गया ये।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है और इस संदर्भ में आपकी भी जो राय हो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।